जब भी हम स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग की बात करते हैं ना तो एक सवाल आता है कि यार अक्सर यार हम लोग India के अंदर सिर्फ असेंबलिंग ही तो करते हैं, क्योंकि सारी की सारी चीजें तो मेड इन China है। तो आज इस वीडियो में हम ये देखने वाले कि क्या मेड इन China है, क्या असेंबल्ड इन India है और क्या आने वाला फ्यूचर पर्सपेक्टिव हो सकता है और किस तरीके से चाइनीज डोमिनेंस शायद हम लोग फ्यूचर में काफी ज्यादा यहाँ पे कम कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं असेंबलिंग और मैन्युफैक्चरिंग के कोर कंसेप्ट की। असेंबलिंग वो कंसेप्ट होता है जहां पर एक एक कंपोनेंट बाहर, यानी कि China, Taiwan, South Korea, ये तीन ऐसे देश हैं वहां से मेजरली स्मार्टफोन के कंपोनेंट्स India के अंदर आते हैं और India के अंदर एक स्मार्टफोन के अंदर लोग बैठ के उन सबको एक साथ कस के आपको एक मोबाइल फोन यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। और बेसिकली India के अंदर मोस्ट ऑफ द फोन्स की असेंबलिंग ही की जाती है। इवन आपको एक फन फैक्ट बता देता हूँ, India में बिकने वाले 99.2% मोबाइल फोन जो बिकते हैं India में, उनकी असेंबलिंग India के अंदर ही होती है। और India में अब असेंबलिंग इतनी ज्यादा हो रही है मोबाइल फोन्स की कि अब हम बाहर भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इवन ऐसा भी क्लेम किया जा रहा है कि अपकमिंग Iphone 17 की लाइनअप जो यूएसए में बिकेगी वो भी असेंबल्ड इन India की, क्योंकि आप भी Iphone के डब्बे के पीछे आप देख सकते हैं designed by Apple in California, assembled in India. और इसका सीधा सीधा बात यह कि आज भी एक कोई कंट्री पूरा का पूरा मोबाइल फोन यहाँ पर नहीं बना सकती। अक्सर हम यहाँ पे China की बात करते हैं। China आज के समय में लार्जेस्ट सप्लायर है इक्विपमेंट्स, टेक्नोलॉजी का, इवन कोर कंपोनेंट्स का, जिसके अंदर आपके डिस्प्ले पैनल्स हो गए, डिस्प्ले के ग्लासेस हो गए, पीसीबी हो गई, सर्किट बोर्ड्स हो गया, छोटी छोटी आईसीज हो गई, chips हो गई, यहाँ तक कि बैटरी सेल हो गए, या फिर बात करें हाई एंड कैमरा सेंसर्स या मॉड्यूल्स की, ये सारी की सारी चीजें आपकी China में बनती हैं और China से आती है। लेकिन एक फन फैक्ट की बात यह कि आज भी China के पास सारा कंट्रोल नहीं है यहाँ पे कि वो खुद भी एक मोबाइल फोन यहाँ पे बना सकते हैं। यानी कि सिंपल सी बात है कि एडवांस फैब्रिकेशन प्रोसेस होती है, मोबाइल फोन का जो प्रोसेसर बनता है वो सारी टेक्नोलॉजीज Taiwan के पास है, China के पास उस टेक्नोलॉजी का भी, भी एक्सेस नहीं है, जिस कारण से जो प्रीमियम हाई एंड chips जो three N M based processors होते हैं वो टीएसएमसी Taiwan में बैठ के बनाता है। और कई सारे ऐसे पार्ट्स होते हैं जो आपके South Korea के अंदर बनते हैं, खासतौर पे डिस्प्ले हो गया या chips हो गई, मेमोरी मॉड्यूल्स हो गए, ये सब चीजें। तो एक सिंपल सी बात है कि आप है ना एक कंट्री के ऊपर रिलाई नहीं कर सकते एक मोबाइल फोन बनाने के लिए। एक इकोसिस्टम सा बन गया है पूरे एशिया के अंदर जहां पे मैन्युफैक्चरिंग का जो हब होता है वो क्रिएट हुआ है, जो कि काफी अच्छी चीज है, जिसके अंदर India as a second largest mobile phone assembler के रूप में यहाँ पे लीड करता है। यस, ऑब्वियसली फर्स्ट पे China आता है, सेकंड पे हम लोग सबसे ज्यादा आईफोन्स या स्मार्टफोन्स को असेंबल यहाँ पे सबसे ज्यादा करते हैं। लेकिन एक बात बता देता हूँ, असेंबलिंग करना क्या बुरा है, क्या गलत है? वेल, असेंबलिंग करने में कोई गलत बात नहीं है, क्योंकि आज भी असेंबलिंग जब मोबाइल फोन के अंदर होती है तो उसके अंदर दो चीजें मेजरली असेंबल होती है एक प्लांट के अंदर। सबसे पहले तो जो पीसीबी बोर्ड आपका China से आएगा, अंदर छोटी छोटी chips होंगी जो China, Taiwan या South Korea से आएंगी और एक एक करके उस प्रिंटेड सर्किट बोर्ड के ऊपर वो chips यहाँ पर लगेंगी। इस तरीके से मोबाइल फोन का जो मेजर मदरबोर्ड होता है वो तैयार होता है। उसके बाद एक असेंबली लाइन होती है जहां पे कई सारे वर्कर्स काम करते हैं, या जहां पे एक एक कंपोनेंट को एक एक मोबाइल फोन के अंदर लगाया जाता है और पूरी की पूरी असेंबली लाइन में 50 से 100 लोग यहाँ पर काम करते हैं। और ये भी एक रेगुलर स्मार्टफोन के अंदर मैं बता रहा हूँ, 50 से 100 लोग मिलके एक मोबाइल फोन को यहाँ पे बनाते हैं और ये पूरी असेंबली लाइन यहाँ पे चलती है। इवन मैं खुद लावा की फैक्ट्री में गया था ये चेक करने की किस तरीके से काम होता है, वहां पे कई सारे ऐसे इंसाइट्स मिले और देख के ऐसा समझ में आ गया कि एक तरफ से मोबाइल फोन निकलता है, दूसरी तरफ से बनता है और एग्जैक्टली में हर जगह यहाँ पे असेंबलिंग ही की जाती है। लेकिन एक अच्छी बात यह कि यहाँ पे जितना ज्यादा कॉम्प्लेक्स मोबाइल फोन होगा उतने ज्यादा लोग आपको बिठाने पड़ेंगे और उतने ज्यादा लोग आप बिठाओगे तो ऑब्वियसली इंप्लॉयमेंट जनरेट होगी और लोगों को रोजगार वगैरह सारी चीजें मिलेंगी, जो कि काफी अच्छी चीज है। लेकिन सेकंड चीज के बारे में बात आती है कि लोगों का अक्सर एक कमेंट होता है कि China के अंदर स्मार्टफोन की फैक्ट्रीज टोटली ऑटोमेटेड है, जो बात कुछ हद तक सही है लेकिन पूरी हद तक नहीं है, क्योंकि देखा जाए तो कुछ ही ऐसी फैक्ट्री तो कुछ ही ऐसे लिमिटेड एरिया है जहां पे स्मार्टफोन को मशीन्स के थ्रू टोटली यहाँ पर बनाया जाता है। लेकिन मेजरली जो स्मार्टफोन्स आज के समय में जो बनाए जा रहे हैं ना, जो ह्यूमंस और मशीन के साथ मिलके किस तरीके से असेंबलिंग होती है वो किया जा रहा है। और आज भी जो मोबाइल फोन India में बिकते हैं वो सब भी किसी न किसी ह्यूमन के हाथों से पहले निकलते हैं और वहां पे उनकी असेंबलिंग वगैरह की जाती है। manufacturing में बात करें तो आपकी जितने भी कोर कंपोनेंट्स होते हैं उन सब की रॉ मटेरियल से लेके उनका प्रोडक्शन होना, वो सारी चीजें आपकी manufacturing में आती है। जहां पे एक सिंपल सी बात है कि आज India में एक बजट फोन के अंदर हम 40 टू 50 परसेंट ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जो India में हम बना सकते हैं। फ्रेम हो गया, डिस्प्ले हो गया, चार्जर, केबल, पीसीबीज या छोटी मोटी चीजें हो गई, वो सारी चीजें यहाँ पे बन जाती है। लेकिन 50-60 परसेंट ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जो आज भी इंपोर्ट करके लाने पड़ते हैं। और ये एक बजट फोन के बारे में बोल रहा हूँ क्योंकि बजट फोन के ज्यादा चीजें आप India में यहाँ पे बना सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम आती है जितना ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाए फोन, और जितना ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी, जितना ज्यादा महंगा फोन होगा, आप ये बात समझ के रखिए कि उसके कंपोनेंट्स India में कम से कम बनेंगे, बाहर China से ज्यादा आएंगे। ये बात बिल्कुल फैक्ट है, क्योंकि अगर आप iPhone 17 प्रो मैक्स अगर आने वाले समय में बनेगा तो मैं बता सकता हूँ 95 टू 100 परसेंट लगभग सभी कंपोनेंट ऐसे होंगे जो आपके बाहर से इंपोर्ट होकर आएंगे। इवन बात करूं तो India में आज के समय में असेंबलिंग में हम लोग फोल्डेबल भी असेंबल कर देते हैं, लेकिन फोल्डेबल की टेक्नोलॉजी अब इतनी ज्यादा एडवांस है कि एक फोल्डेबल बनाने की उसका कंपोनेंट भी हमें China से यहाँ पर मंगाने पड़ते हैं। लेकिन अब सवाल आता है कि इतनी सारी चीजें हम China से क्यों मंगा रहे हैं और India में क्यों हम असेंबल कर रहे हैं। देखो सिंपल सी बात है, तकरीबन 10-15 साल पहले जब India में मोबाइल फोन और स्मार्टफोन का एक रिवोल्यूशन आ रहा था ना, तब India के अंदर देखा जाए तो कोई manufacturing वगैरह होती नहीं थी, स्पेशली स्मार्टफोन्स की। यहाँ पे हम असेंबलिंग भी नहीं करते थे, यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट बाहर से फोन लाके बेचा करते थे। आपके माइक्रोमैक्स से अच्छा एग्जाम्पल हो ही नहीं सकता। जो स्मार्टफोन्स माइक्रोमैक्स शुरुआती दिनों में लाई थी, उसने ये देखा कि China से फोन उठाओ, अपना लोगो लगाओ, India में बेचो, ये सिंपल सा काम था और कई सारी कंपनीज ये काम यहाँ पे कर रही थी। लेकिन जब धीरे धीरे India के अंदर चेंज आया, मोबाइल फोन मार्केट ग्रो होने लगा, तो इंडियन गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि यार बाहर से अगर आप एक मोबाइल फोन लाओगे तो आपको एक हाई टैक्स देना पड़ेगा, और India में अगर आप एक असेंबलिंग करोगे मोबाइल फोन की, भले ही बाहर से कॉम्पोनेंट लाओ तो आपको टैक्सेस कम देने पड़ेंगे। जिस वजह से हर एक कंपनी ने अपने पार्टनरशिप करी किसी मैन्युफैक्चरर के साथ, और कुछ कंपनीज ऐसी थी जिन्होंने अपने प्लांट्स ओपन करे। ओप्पो ने अपना प्लांट ओपन करा, वीवो ने ओपन किया, यहां तक कि सैमसंग ने दुनिया की सबसे बड़ी स्मार्टफोन बनाने वाली फैक्ट्री को India में ओपन किया। इस वजह से यहाँ पे चीजें आगे बढ़ी।
और एक और चीज यहाँ पर मैंने ऑब्जर्व करी कि धीरे धीरे चाइनीज कंपनीज ने India में ज्यादा इन्वेस्टमेंट करी एज कंपेयर टू किसी इंडियन ब्रांड ने, जिस वजह से चाइनीज की डोमिनेंस India वाले मार्केट में हो गई। और एक बात करें तो एक बहुत बड़ी सैड रियलिटी यहाँ पर यह कि आज भी India का जो 80 परसेंट स्मार्टफोन मार्केट है वो चाइनीज डोमिनेंट है। और ये देख के ऐसा लगता है कि ये चाइनीज की इतनी बड़ी डोमिनेंट पोजीशन होना यार कुछ हद तक यार सही नहीं लगता। और इवन इसमें एक लेवल तो ऊपर और बात आ जाती है, जब आप ये देखते हैं कि India के अंदर आर के नाम पे जो बड़ी बड़ी कंपनीज है वो China में ही अपनी आर करती है और China से ही ये डिसाइड होता है कि India को कौन सा प्रोडक्ट मिलेगा, किस कीमत पे जाएगा, सारी की सारी चीजें China से डिसाइड होती है। India में मोस्टली इन सारे प्रोडक्ट की टेस्टिंग की जाती है और असेंबलिंग वगैरह की जाती है, जो देख के लगता है कि आने वाले समय में मोनोपोली थोड़ा सा तोड़ना यहाँ पे जरूरी पड़ेगा, क्योंकि लॉन्ग टर्म में ये चीज काफी ज्यादा खतरनाक हो सकती है। और इवन अगर मैं ग्लोबल लेवल पे बात करूं तो यहाँ पे ज्यादातर जो कंपनी है जहां पहले China के ऊपर ज्यादा रिलाई करती थी, अब China और यूएस के बीच में रिलेशन खराब होने के कारण यहाँ पे China प्लस वन स्ट्रेटेजी का यूज कर रही है। यानी कि दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी अगर एप्पल की भी बात करें तो उसे भी पता है कि यार बिना China की मदद के वो अपना Iphone बना ही नहीं सकते, ये बात उन्हें पता है। इसलिए वो डिसाइड कर रहे हैं कि China को तो रखेंगे लेकिन China प्लस वन में यानी कि हम एक और कंट्री को ऐड कर देंगे जो हमारी मदद करेगा एक Iphone या एक स्मार्टफोन को बनाने के अंदर, जिसके अंदर आपकी मेजर मैन्युफैक्चरिंग हो रही थी इससे पहले वियतनाम के अंदर भी और India के अंदर भी। लेकिन अब वियतनाम से भी कुछ प्रोडक्शन यहाँ पे India में मूव ऑलरेडी होने लगा है, चाहे मैं Iphone या सैमसंग या दूसरी कंपनीज की बात करूं, इवन गूगल Pixel खुद पहले वियतनाम में बनता था, वो भी अब यहाँ पे India में शिफ्ट हो रहा है। तो ऐसे कुछ एडवांसमेंट चीजें आई है, लेकिन फिर भी बात यह कि China जैसी कंट्री के साथ यहाँ पे कोर कंपोनेंट जो रहते हैं मोबाइल फोन के वो आज भी यहाँ पर आते हैं, और जिस चीज को तोड़ने में बहुत ही ज्यादा टाइम लगेगा। अगर बात करें तो China यहाँ पे क्या क्या चीजें प्रोड्यूस कर सकता है, देखो आपका ग्लास प्रोड्यूस कर सकता है, आपके लिए छोटी मोटी आईसीज प्रोड्यूस कर सकता है, यहाँ तक कि हाई एंड कैमरा मॉड्यूल्स हो गए, कैमरा सेंसर्स हो गए, ये सारी चीजें प्रोड्यूस कर सकता है। और China के अंदर बात यह कि टेक्नोलॉजी के मामले में वो काफी ज्यादा एडवांस है, जिस कारण से वो जल्दी और फास्ट एग्जीक्यूशन करके कुछ ना कुछ नई चीज यहाँ पर बना देते हैं। इवन आप खुद देखिए कि यूएस में अगर कोई इनोवेशन होता है तो China उसे कॉपी करने में बहुत ही कम टाइम लगाता है और बहुत जल्दी यहाँ पे काम करता है। ये कुछ चीजें जहाँ पे China में बहुत ही ज्यादा बेनिफिट मिलता है। लेकिन बात करें India में जो बेनिफिट होते हैं ना थोड़े से यहाँ पे लेट आते हैं, और अब देखा है तो धीरे धीरे यहाँ पे फोकस चेंज होने लगा है कि जिस तरीके से हम India में यहाँ पे नए नए प्लांट्स वगैरह ओपन करें और धीरे धीरे मैन्युफैक्चरिंग में जाए, क्योंकि China के पास जो एडवांटेज था वो इधर ये था, काफी सालों पहले उन्होंने चीजें बनाना शुरू कर दिया था, असेंबलिंग शुरू कर दी थी और धीरे धीरे कोर कंपोनेंट मैन्युफैक्चरिंग और आर के अंदर आए, जिस वजह से चाइनीज कंपनीज को वहां पे लेवरेज मिला, जिसकी मदद से वो ग्लोबली यहाँ पे एक्सपेंड कर पाए। और आज भी दुनिया में अगर आप देखें स्मार्टफोन स्पेस के अंदर जो सबसे ज्यादा इनोवेशन होता है वो एक चाइनीज कंपनी ही यहाँ पे करती है। और अब देखा जाए तो इंडियन कंपनीज भी धीरे धीरे लगी है, लेकिन उन्हें कैचअप करने में काफी ज्यादा टाइम लगेगा। और India के अंदर देखा जाए तो आपकी मोबाइल फोन के स्पेस में जो दो ही ब्रांड अवेलेबल है, एक तो आपका लावा हो गया और एक तो आपका ए आई प्लस हो गया। इसके अलावा तीसरा ब्रांड तो India में एग्जिस्ट नहीं करता। हालांकि मैन्युफैक्चरिंग वाले स्पेस में यहाँ पे अलाउ करा इंडियन गवर्नमेंट ने कि यहाँ पे चाइनीज कंपनी के साथ यहाँ पे जॉइंट वेंचर वगैरह करे और India के अंदर वो टेक्नोलॉजी धीरे धीरे ट्रांसफ़र करें जो China तक एक्सक्लूसिव है। लेकिन फिर भी देखा जाए तो मोस्टली जो ग्लोबल लेवल पे जो सप्लाई चेन होती है ना, वो China ही यहाँ पे कंट्रोल करता है। लेकिन हाँ ये बात भी फैक्ट है कि China आज भी खुद एक एडवांस लेवल का प्रोडक्ट खुद ही इन हाउस यहाँ पे नहीं बना सकता। फॉर एग्ज़ाम्पल जो मोस्ट एडवांस chips होती है, वो आज भी टीएसएमसी के द्वारा बनाई जाती है और टीएसएमसी Taiwan की है और Taiwan के पास हाईएस्ट पॉसिबल एक्सेस है टेक्नोलॉजीज़ का, जिसके अंदर वो फैब्रिकेशन करते हैं लेटेस्ट प्रोसेस के ऊपर और आपको सबसे ज़्यादा हाई एंड chips निकाल कर देते हैं, जिनका यूज़ Iphone, सैमसंग हर दूसरी जगह यहाँ पे किया जाता है। लेकिन ये टेक्नोलॉजी का जो एक्सेस है, ये China से रोक के रखा गया है, जिस कारण से आज भी वो एक हाई एंड प्रोसेसर यहाँ पे खुद फैब्रिकेट नहीं कर सकते। तो देखा तो China खुद भी अगर ग्लोबल लेवल पे कंट्रोल कर रहा है टेक्नोलॉजीज़ को तो वो खुद भी चाहकर एक हाई एंड मोबाइल फ़ोन अभी तो नहीं बना सकता। हालाँकि हुआवे जो China की कंपनी वो इस चीज़ को तोड़ने में यहाँ पे लगी हुई है और एसएमआईसी जो कंपनी है China की, वो भी ये कोशिश करेगी कैसे हम इन हाउस ही अपनी चिप यहाँ पे कैसे बना ले। देखो, अगर लगे रहोगे तो कोई ना कहीं आंसर तो मिल ही जाएगा तो हो सकता है ये मोनोपोली भी टूट जाए तो वो एक चीज़ है। इसके साथ एक और बात यहाँ पर मैंने देखी कि China एक और चीज़ कंट्रोल करता है, वो करता है रेयर अर्थ मटेरियल्स को। यानी कि इन रेयर अर्थ मटेरियल्स का यूज़ इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स में किया जाता है और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अंदर किया जाता है, जिस वजह से ग्लोबल लेवल पे वो सप्लाई चेन होता है, वो ईवीज की यहाँ पे कंट्रोल कर सकता है। इवन ईवीज के अंदर भी जो कंट्री यहाँ पे ग्लोबल लीडर बन के बैठी है, वो भी China है। China में highest number of EV penetration है, highest number of EV brands है और highest number of EV innovation और सारी टेक्नोलॉजी वहाँ से निकल रही है, जिस वजह से किसी भी कंट्री को अगर खुद की ईवी यहाँ पे बनानी उसे China के ऊपर रिलाई करना ही पड़ेगा। और रेयर अर्थ मटेरियल के ऊपर कंट्रोल होने से यहाँ पर देखा जाए तो ये ईवी इंडस्ट्री और इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री को कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि रॉ मटेरियल के ऊपर अगर आपका कंट्रोल है ना, तो जो प्रोडक्ट बनाने वाले हो ना, उसके ऊपर भी कंट्रोल है। देखने वाली बात यह रहेगी कि आने वाले फ्यूचर में क्या रहता है और किस तरीके से ये जो मोनोपोली China ने यहाँ पे क्रिएट कर रखी है, इससे यहाँ पे आगे कैसे निकलते हैं। इसी के साथ ही बात की जाए तो India में देखा तो चीज़ें थोड़ी थोड़ी डेवलप होना शुरू हो गई है, लेकिन अभी भी हम बहुत ज़्यादा पीछे हैं, जिस वजह से हमें थोड़ा सा यहाँ पे कैचअप करने की ज़रूरत है, जिससे हम धीरे धीरे manufacturing वाले स्पेस में बढ़े। जैसे कि India के अंदर अभी भी पीसीबी की जो असेंबलिंग होती है वो की जाती है, लेकिन प्रॉपर पीसीबीज अभी भी यहाँ पे नहीं बनाई जा रही। इसके अलावा बात करें तो हाई एंड डिस्प्ले पैनल जैसे फोल्डेबल या एमोलेड वो नहीं बन रहे, और धीरे धीरे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास वगैरह भी अब India में यहाँ पे बनना शुरू होगा। इसी के साथ ही बात करें चिप वाले फैक्टर्स में, तो यहाँ पर भी जो chips बनती हैं छोटी छोटी, उनकी भी ज्यादातर जो फैब्रिकेशन होती है बाहर होती है, लेकिन हम धीरे धीरे मेमोरी मॉड्यूल्स, रैम वाली चीजों की जो chips होती है उसे हम धीरे धीरे India में शायद बनाना शुरू कर दें। लेकिन वहाँ पर भी सेमीकंडक्टर के अंदर भी आने में हमें काफी ज्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री ऐसी रहती है कि इसे डेवलप करने में टाइम लगता है, और India को अगर आगे यहाँ पे निकलना है तो सेमीकंडक्टर वाली इंडस्ट्री को यहाँ पे कैप्चर करना जरूरी है। ग्लोबल लेवल पे जितने भी सेमीकंडक्टर्स होते हैं वो Taiwan से यहाँ पे निकलते हैं, और Taiwan ने एक ऐसी मोनोपोली यहाँ पे क्रिएट कर रखी है कि आप आज के समय में कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यूज कर रहे हैं ना, उसके अंदर कोई ना कोई छोटी सी चिप, कोई ना कोई छोटा सा कंपोनेंट एक ऐसा होगा जो Taiwan से निकल कर आया होगा। कोई भी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट बिना उसकी मदद के नहीं निकल सकता। तो हाँ, वहाँ पर उसने एक काफी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस कर रखी है, जिसका जो इंपैक्ट होता है ना हमें कुछ India में भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा एक और बात समझ में आती है कि यार लोग अक्सर ये पूछते हैं कि एक पूरा का पूरा मोबाइल फोन क्या 2025 में आज हम बना सकते हैं India के अंदर? देखो India में आज हम असेंबल कर सकते हैं, लेकिन जीरो से लेके 100% तक जाना आज भी काफी ज्यादा डिफिकल्ट है। आर एन डी वाला स्पेस India में भी बहुत ही ज्यादा लिमिटेड और बहुत ही लिमिटेड स्कोप में होता है। जो चाइनीज कंपनीज की आर एन डी वो तो China में हो रही है, इंडियन कंपनीज ने धीरे धीरे थोड़ा काम करना, थोड़ा सेटअप करना शुरू किया है, लेकिन China के लेवल पर जाने पर भी काफी टाइम लगेगा। इसके साथ ही जो सप्लाई चेन इंडस्ट्री होती है उसे यहाँ पे और इंप्रूव करना जरूरी है कि किस तरीके से India में और ज्यादा सप्लायर्स आए, और ज्यादा टेक्नोलॉजी के अंदर इनोवेशन आए और, और ज्यादा कॉम्पिटिशन आए, जिस कारण से ज्यादा नंबर ऑफ सप्लायर्स आएंगे तो हम यहाँ पे काम कर पाएंगे India के अंदर और ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट्स और उनके जो कंपोनेंट्स होते हैं उनको यहाँ पे प्रोड्यूस कर पाएंगे। और हाँ, एक जियोपॉलिटिकल फैक्टर भी एक एडवांटेज हो सकता है, जैसे कि China वर्सेस यूएसए तो यहाँ पे चलता रहता है, तो एक एडवांटेज तो यहाँ पर हमें मिला है कि हम ज्यादा से ज्यादा असेंबलिंग करेंगे आईफोन्स और अलग अलग प्रोडक्ट्स की यहाँ पे, लेकिन उस असेंबलिंग से मैन्युफैक्चरिंग तक जाना एक काफी बड़ा चैलेंजिंग टास्क हो सकता है और 2025 में भी एक छोटा सा डिफिकल्टी वाला टास्क लगता है ओवरऑल। लेकिन बात करें तो China प्लस वन स्ट्रेटेजी में यहाँ पे China प्लस India स्ट्रेटेजी आ रही है, जहां पे शायद दुनिया की हर एक कंपनी अब ये डिसाइड कर रही है कि China के ऊपर तो हम उसे छोड़ नहीं सकते, लेकिन China के बाहर अगर हम India पे अगर थोड़ा सा ज्यादा फोकस करें तो किस तरीके से हम ज्यादा नंबर ऑफ प्रोडक्ट बना सकते हैं और यहाँ से हम प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इवन सरप्राइजिंग चीज तो है कि मोबाइल फोन का एक्सपोर्ट India में इस समय ऑल टाइम हाइपर हो रहा है, जिस कारण से हम India में बने हुए या असेंबल किए हुए मोबाइल फोन को बाहर यहाँ पर बेच रहे हैं। तो वो एक काफी अच्छी चीज यहाँ पर तो फिलहाल तो हुई है। देखते हैं आने वाला फ्यूचर कैसा रहता है, किस तरीके से यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट होता है, किस तरीके से जो यहाँ पे India के ओडीएम पार्टनर्स है, India की जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज वो किस तरीके से और राइज करते हैं और ग्लोबल लेवल पे यहाँ पे कंपीट करती है। यहाँ पे यार टाटा का एक अच्छा एग्जांपल है, डिक्सन टेक्नोलॉजीज का एग्जांपल है, भागवती का एग्जांपल है, जो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग स्पेस में काम कर रहे हैं। और देखा जाए तो यहाँ पे कोर कंपोनेंट मैन्युफैक्चरिंग आज थोड़ा सा दूर है, लेकिन आने वाला समय काफी इंटरेस्टिंग हो सकता है फ्यूचर के अंदर। देखते हैं यहाँ पर चीजें क्या रहती है। तो दोस्तों यार ये होती है कहानी कि किस तरीके से यहाँ पे मेड इन China और असेंबल्ड इन India का यहाँ पे खेल चल रहा है। आप लोग का इस बारे में क्या कहना है नीचे जरूर कमेंट में बताइए। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.